नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों साल 2020 ka dusra chandra grahan 5 June 2020 को लगने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे कि चंद्र ग्रहण कब लगेगा, कहाँ-कहाँ दिखाई देगा, भारत में दिखाई देगा कि नहीं, सूतक कब से लगेगा, सूतक भारत में मान्य होगा कि नहीं, भारत के अलावा यह चंद्र ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा एवं चंद्र ग्रहण के समय क्या करें क्या नहीं, खास करके गर्भवती महिलाओं के लिए। तो दोस्तों 5 June 2020 ka dusra chandra grahan से जुड़ी संपूर्ण जानकारी दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले जान लेते हैं चंद्र ग्रहण कहते किसे हैं। दोस्तों किसी भी ग्रहण की खगोलीय घटना के साथ-साथ उसकी धार्मिक मान्यता का भी महत्व है। चंद्र ग्रहण उस खगोलीय स्थिति को कहते हैं जब चंद्रमा पृथ्वी के ठीक पीछे उसकी प्रछाया में आ जाता है। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं गर्भवती महिलाओं को बरती जाने वाली सावधानियां। तो माना जाता है कि किसी भी ग्रहण का सबसे ज़्यादा असर गर्भवती महिलाओं पर होता है, क्योंकि ग्रहण के वक्त वातावरण में नकारात्मक ऊर्जा काफ़ी ज़्यादा रहती है। ग्रहण काल के दौरान गर्भवती स्त्रियों को घर से बाहर नहीं निकलने की सलाह दी जाती है। ग्रहण काल के दौरान यानी खा-, यदि खाना जरूरी है तो सिर्फ खान पान की उन्हीं वस्तुओं का उपयोग करना चाहिए जिनमें सूतक लगने से पहले तुलसी पत्र या कूसा डाला गया हो। गर्भवती महिलाएं ग्रहण के दौरान चाकू, छुरी, ब्लेड, कैंची जैसे काटने की किसी भी वस्तु का प्रयोग ना करें। इससे गर्भ में पल रहे बच्चे के अंगों पर बुरा असर पड़ सकता है। इस दौरान सुई धागे का प्रयोग भी वर्जित है। ग्रहण काल के दौरान भगवान का नाम लेने के अलावा कोई दूसरा काम उनको नहीं करना चाहिए। ग्रहण काल में प्रकृति में कई तरह की अशुद्ध और हानिकारक किरणों का प्रभाव रहता है, इसलिए कई ऐसे कार्य हैं जिन्हें ग्रहण काल के दौरान नहीं करना चाहिए। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं को ग्रहण काल शुरू होने से पहले ही अपने पास एक नारियल अवश्य रख लेना चाहिए और ग्रहण काल समाप्त होने के बाद स्नान करने से पहले उस नारियल को जल प्रवाह कर देना चाहिए और तब अपने आप को शुद्धिकरण, अपनी शुद्धिकरण करनी चाहिए। इससे ग्रहण का दुष्प्रभाव कम हो जाता है। इसके अलावा भी एक उपाय है कि ग्रहण काल शुरू होने से पहले अपनी इतनी लंबाई का एक धागा नापकर घर में किसी कील में टांग दें और जब ग्रहण समाप्त हो तो इसे कहीं पे जल प्रवाह कर दें ग्रह-, ग्रहण के समय। इससे भी ग्रहण का दुष्प्रभाव से गर्भवती महिलाएं बच सकती हैं। अब चलिए ग्रहण लगने के समय की बात करते हैं। तो साल 2020 ka dusra जो चंद्र ग्रहण 5 June 2020 को दिखाएगा।
5 जून को यह चंद्र ग्रहण रात को ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होकर 6 जून को दो बजकर चौंतीस मिनट पर समाप्त होगी। यह ग्रहण कुल तीन घंटे उन्नीस मिनट तक रहेगा। भारत समेत चंद्र ग्रहण यूरोप, अफ्रीका, एशिया और ऑस्ट्रेलिया में दिखाई देगा। भारत में चूंकि यह चंद्र ग्रहण दिखाई देगा, इसलिए इसका सूतक काल भी मान्य होगा। इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल दोपहर एक पैंतालीस पीएम पर लग जाएगा और इसी समय से शुभ कार्य करना बंद हो जाएगा, वर्जित माना जाएगा। मंदिर के कपाट भी बंद कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.